क्वेश्चन देखिए 2.14 है, कहते हैं book with many printing errors containing a four different formulae for the displacement y of a particle undergoing a certain periodic motion. Periodic motion का मतलब होता है जैसे कोई मोशन ऐसा हो, सिंपल हार्मोनिक मोशन, वो बात देखिएगा, सिंपल हार्मोनिक मोशन जैसे हो रहा है, जब कोई चीज़ समझाई जाया करे ना तो उसको ध्यान से देखा करिए, ठीक है। तो एक सिंपल हार्मोनिक मोशन होता है, ये पीरियोडिक मोशन है, या ऐसा मोशन है, ये पीरियोडिक मोशन है, तो इस पर पार्टिकल ऐसे वेव जा रही है, पार्टिकल डिस्प्लेस हुआ, नीचे आया, डिस्प्लेस हुआ, ऐसे डिस्प्लेस हो रहा है, तो टाइम के साथ साथ डिस्प्लेसमेंट बढ़ रहा, बढ़ रहा, बढ़ रहा, बढ़ रहा, मैक्सिमम पहुंचा, फिर घट रहा, फिर जीरो हो गया, फिर निगेटिव गया, ऐसे जाएगा। तो डिस्प्लेसमेंट के कुछ फार्मूले लिखे हुए हैं, तो चार फार्मूले लिखे हुए हैं। तो कह रहा है ये बताओ इन फार्मूले में करेक्ट कौन है। लिखा कि a book with, with a printing error, उसमें प्रिंटिंग एरर है, और y बराबर जनरली होता क्या है, फार्मूला ये होता है y is equal to a sine two pi t by t होता है। ये पढ़ा कि नहीं पढ़ा? नहीं पढ़ा कभी आपने। ये डिस्प्लेसमेंट का फार्मूला है। ये वेव मान लिया जा रही है ऐसे, तो देखो ये वेव ऐसे जा रही है ना, यहाँ पर एक रस्सी है, मान लिया आपने रस्सी बांधा, रस्सी में बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स आपने खिला दिए, ठीक, और रस्सी का एक सिरा पकड़ा और ऐसे झटक दिया, तो ये वाला पॉइंट यहाँ पहुंच जाएगा, ये पॉइंट यहाँ पहुंच जाएगा, ये यहाँ पहुंच जाएगा। ये होता है मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट, वो ये ए है, ठीक है। और एक पूरा चक्कर लगाने में जो टाइम लगता है वो टाइम पीरियड है, वो ये है, सॉरी ये वाला है, और ये है any time T, any time T में ये है डिस्प्लेसमेंट वाई, ये वाई डिस्प्लेसमेंट है, ठीक है। Y is a displacement, capital T time period है, स्मॉल टी एनी टाइम है, और ए एम्पलीट्यूड है, यानी मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट। तो यहाँ पर चार इक्वेशन लिखे गए हैं और ये कह रहे हैं कि बताओ आप डायमेंशन मेथड से कि ये चार इक्वेशन सही है, इनमें सही कौन सा है। तो आप सिंपल सी बात है, अगर डायमेंशन मेथड से कोई सही है तो उसकी दोनों तरफ की डायमेंशन सेम होनी चाहिए। तो जैसे पहला इक्वेशन ये कह रहे हैं कि y is equal to a sine two pi t by t, वो तो अभी हमने लिखा था, तो देखने से लग रहा सही है ये। पहला इक्वेशन कह रहे हैं कि y is equal to a sine two pi t by t, ये सही है नहीं सही है? बोले सही है। बोले क्यों? बोले अभी numerical बताने के पहले टीचर ने बताया था, तो आपको वहां दिखाना पड़ेगा ना। तो नियम क्या है कि एल एच एस की डायमेंशन किसके को होनी चाहिए और एंगल की डायमेंशन क्या होनी चाहिए होती है, डायमेंशनलेस आनी चाहिए वो, ठीक है। तो पहले हम डायमेंशन ऑफ एल एच एस निकालते हैं, dimension of left hand side. तो लेफ्ट हैंड साइड में डिस्प्लेसमेंट है तो इसकी डायमेंशन क्या आएगी, L. Dimension of R H S, राइट हैंड साइड की डायमेंशन। तो पहले तो ए की डायमेंशन लिखते हैं, तो ए की डायमेंशन क्या होगी, एल साइन, एंगल की भी डायमेंशन लिखनी पड़ेगी ना, तो टू पाई की डायमेंशन होती नहीं, स्मॉल टी की कैपिटल टी और टी की टी, तो टी अपान टी हो गया एंगल, केवल डायमेंशन लिख रहा हूँ। अब बताओ एंगल की डायमेंशन डायमेंशन लेस है कि नहीं है, और ये एल हो गया, तो इसका मतलब एल एच एस की डायमेंशन इज इक्वल टू, तो आप लिखेंगे dimension of L H S is equal to dimension of R H S, so this equation is dimensionally correct, dimensionally correct. हम हर पार्ट में ये स्टेटमेंट एक से ऐसा लिखेंगे, ठीक। पहले इसको नोट करिए, फिर दूसरा पार्ट इसका बताते हैं। अच्छा, यहाँ ये देखना पड़ेगा कि two pi T by T, यहाँ लिख देंगे आप यहाँ पर कि two pi T by T is dimensionless quantity, dimensionless quantity होनी चाहिए। अगर ये डायमेंशनलेस नहीं आएगी ना तो ये क्वेश्चन फिलहाल गलत हो जाएगा, ठीक है। अब, अब ये कह रहे हैं कि भाई ये इक्वेशन है y is equal to A sine V T, V velocity कह रहे हैं, ठीक है। पहले तो डायमेंशन ऑफ एल एच एस लिखते हैं, dimension of left hand side वो तो एल हो गई जाकर के, dimension of right hand side. अब देखो ए की डायमेंशन क्या हो गई, एल साइन, एंगल पे आते हैं, एंगल पे वेलोसिटी की डायमेंशन क्या है, एल टी इनवर्स वन, और ये है टी, तो ये आएगा एल साइन एल हो जाएगा। जरा बताइए क्या इसका एंगल डायमेंशनलेस क्वांटिटी है? आप जो सर बहुत जल्दी हिलाए तो उनका, उनकी जो सोचने की क्षमता और वो कम होती है, अंडर समझ लीजिएगा, जो बहुत जल्दी समझ जाए उसमें गड़बड़ है कहीं। तुमको दिख नहीं रहा है एल आ रहा है, डायमेंशनलेस क्वांटिटी दिख रही है तुमको, आपको एंगल डायमेंशनलेस दिख रही है या आपको डायमेंशनलेस दिख रहा है, तो आप लिखेंगे angle is not dimensionless quantity, angle is, is not dimensionless quantity, dimensionless quantity. इसका मतलब ये क्वेश्चन सही है गलत है? So this equation is wrong, so this equation is wrong. अब आप कहेंगे लेफ्ट हैंड, हमें लेफ्ट हैंड से मतलब ही नहीं है, लेफ्ट हैंड राइट हैंड तो बात ही छोड़िए, पहले एंगल जो आएगा वो डायमेंशनलेस होना चाहिए ना, तो यानी ये आपका गलत हो गया। नोट करिए सेकेंड पार्ट। अगला पार्ट कह रहे हैं कि भाई y is equal to A upon T sine T upon A होता है। अब आपको इसलिए क्वेश्चन दिया, उनको मालूम है कि अभी आपने वेव तो पढ़ी नहीं, आपको तो यही नहीं मालूम वेव क्या होती है। अब यही अगर लास्ट चैप्टर में देते तो हम समझ जाते अरे तो गलत है, तुरंत दिख रहा है। तो पहले तो हम डायमेंशन ऑफ एल एच एस लिखते हैं, <clears throat> dimension of left hand side, वो तो एल आ गई, तो वाई डिस्प्लेसमेंट है यानी दूरी है। अब dimension of R H S लिखते हैं, dimension of right hand side, तो ए हो गया लेंथ, ये टी हो गया तो बाहर की डायमेंशन हो गई, और साइन ये हो गया T by A, T by A बोले तो एल। देखो पहली बात तो यही डायमेंशन सही नहीं है, एल अपान टी आ रहा है, और एंगल इसका डायमेंशनलेस होना चाहिए, तो आप लिखेंगे एंगल इज नॉट डायमेंशनलेस, मतलब L H S R H S तो मारो गोली, L H S R H S बाद में आएगा ना, पहले तो यही गड़बड़ है। तो आप लिखेंगे angle is not, angle is not dimensionless quantity, dimensionless quantity, so this equation is not correct, वो जो पहले आपने लिखा था, ठीक। This is question number third part, note करिए। देखिए अब ये क्वेश्चन है वेव की, सही है गलत है वो अलग की बात है। तो पहले तो हम डायमेंशन ऑफ एल एच एस लिखते हैं, dimension of left hand side, तो ये तो एल आ गया, ठीक है। Dimension of R H S लिखते हैं। अच्छा ए टी ये सब पहले बताया बताया जा चुका क्वेश्चन में है क्या, ए एम्पलीट्यूड है, इसका तो एल हो गया, ठीक। अब आज जब ब्रैकेट के अंदर चलते हैं, साइन, अब देखिए टू पाई कोई डायमेंशन होती नहीं है, केवल टाइम की होती है, तो ये टी बाई टी हो जाएगा, नहीं हो जाएगा, और plus cos T by T हो जाएगा। अब बताइए एंगल डायमेंशनलेस है कि नहीं है, और ये, ये इसका काम ही खत्म हो गया, और ये एल आ रहा नहीं आ रहा है, तो आप लिखेंगे angle is dimensionless quantity and left hand dimension is equal to right hand dimension, so it is correct, ठीक है, नोट करिए इसको।